Hello everyone, welcome to StudyIQ and this is Dr Vipan Goyal. So आज के लेक्चर के अंदर हम डिस्कस करने जा रहे हैं हमारे बेस्ट थाउजेंड Current Affairs का part number second, set number two, और इसके अंदर हम डिस्कस करेंगे January से जून तक के Current Affairs पिछले छः महीने के। और इस वीडियो को लेके आ रहा हूँ मैं, मेरा नाम है Dr Vipan Goyal. सो आपको बता दूँ कि लास्ट मैंने जो है सेट नंबर वन इसको डिस्कस किया था, तो आज हम सेट टू डिस्कस कर रहे हैं और ऐसे ही हम अपने नेक्स्ट फर्दर क्लासेस की तरफ बढ़ेंगे। और आप मुझे डिफरेंट सोशल मीडिया के साथ जुड़ सकते हैं। इंस्टाग्राम के ऊपर मैं काफ़ी एक्टिव रहता हूं और Telegram, Twitter, email ID and this is Facebook link, यहाँ पे फॉलो कर सकते हैं। एंड प्लस जो है मेरा टेलीग्राम ग्रुप है Dr Vipan Goyal के नाम से, यहाँ पे सारे लेक्चर्स, इन्फॉर्मेशन, सारे पीडीएफ वगैरह यहाँ पे सेंड कर दी जाती हैं। और दो जीएस कोर्स और एक है हमारा जनरल अवेयरनेस का टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स। आप परचेज कर सकते हैं इनको दोनों कोर्सेज को बीस तारीख तक और डिस्काउंट अवेलेबल है बीस तारीख तक। तो करेंगे कैसे, आप study I Q app download करेंगे, होम पेज नजर आएगा, बेस्ट सेलिंग कोर्स के अंदर यहाँ पे एक बटन होगा व्यू ऑल का, यहाँ पे व्यू ऑल क्लिक करोगे तो आपको नजर आएगा दस हज़ार M C Q by Dr Vipan Goyal और दूसरा आएगा GS course by Dr Vipan Goyal. ये जीएस कोर्स जो है हमारा थियरी कोर्स है और जो हमारा जनरल अवेयरनेस का टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स है ये एमसीक्यू कोर्स है, इसके अंदर एमसीक्यू डिस्कस किए गए हैं। तो आप जाके घर पे अपने प्रिपेयर कर सकते हैं और अपनी प्रिपरेशन को आगे बढ़ा सकते हैं। तो आज हम डिस्कस करेंगे जैन के जून मंथ के Current Affairs में अड़तालीस से पचहत्तर। इससे पहले मैंने सैंतालीस क्वेश्चन डिस्कस कर दिए हैं, तो आज सैंतालीस, अड़तालीस से पचहत्तर डिस्कस करेंगे। तो देखिए जी, पहला क्वेश्चन स्क्रीन के ऊपर क्या कहता है। आपने कोशिश करनी है कि आप जो है अपनी कॉपी में अगर लिख रहे हैं या सुन रहे हैं तो सीधा सीधा आंसर देने की कोशिश करना। Which state has launched an e-gazette portal, a first of its kind initiative in India, to make available the gazette notification from all state departments under one platform? किस राज्य ने एक ही मंच के तहत सभी राज्य विभागों के राजपत्र अधिसूचना उपलब्ध कराने के लिए भारत में अपनी तरह का एक ई गैजेट पोर्टल शुरू किया है, ताकि जिसमें प्रॉपर तरीके से जो भी डिपार्टमेंट काम कर रहे हैं पूरे राज्य के अंदर वो एक ही प्लेटफॉर्म में आ जाएं। तो ये किसने स्टार्ट किया है? ये किया है उड़ीसा गवर्नमेंट ने। सी ऑप्शन क्या बनेगा, करेक्ट आंसर बन जाएगा। अब उड़ीसा के सीएम का नाम क्या है? नवीन पटनायक। नवीन पटनायक। और जो इनके गवर्नर हैं उनका नाम है गणेशी लाल। लेकिन अब अगर हम बात करें जो हमारे नवीन पटनायक जी हैं, नवीन पटनायक जी को एक पेटा अवार्ड मिला था अभी रिसेंटली, पेटा अवार्ड। सो पेटा अवार्ड जो मिला था एक्चुअली इसीलिए मिला था क्योंकि इन्होंने कम्युनिटी एनिमल्स को जो है फीड करने के लिए स्कीम चलाई थी और फंड एलोकेट किया था यहाँ पे। और वन मोर क्वेश्चन is जो उड़ीसा के साथ लिंक करता है, इनका state state anthem state anthem status मिला था। वो स्टेट एंथम स्टेटस किसको मिला था? That is the song is Bande Utkala Janani, Bande Utkala Janani. ये ध्यान रखना, this is the state anthem, this is very very important. Orissa government. और उड़ीसा की कैपिटल इज भुवनेश्वर। उड़ीसा में गाहिरमाथा बीच है और जहाँ पे ऑलिव रिडले टर्टल जो है नेस्टिंग करते हैं। एंड यहाँ पे जो है आपका जो ऑलिव रिडले टर्टल जो है गाहिरमथा बीच के ऊपर, और उड़ीसा में चिलिका लेक भी है जो हमारी लेगून लेक है। तो answer is C option. Which of the following ministers has announced to set up the new emerging and strategic technologies division, NEST division, new emerging and technology, strategic technology. Actually ये जो चीज़ है ये किसने इंट्रोड्यूस करी थी नेस्ट, ताकि जो है प्रॉपर तरीके से हम टेक्नोलॉजी को इमर्ज कर सकें, और ये करी है मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स ने, विदेश मंत्रालय ने। और विदेश मंत्रालय के जो मिनिस्टर हैं वो हैं Jaishankar ji, S Jaishankar, very very important. And एक चीज़ और आपको मैं बता देता हूँ कि अभी रिसेंटली जो है ministry of science and technology ने, साइंस एंड टेक ने भी एक जो है आपका इनिशिएटिव जो सेटअप किया है, that is called drug discovery hackathon. Drug discovery hackathon ये जो इनिशिएटिव है ये किसके लिए था? ये इसके लिए था कोविड नाइन्टीन से बचने के लिए, to fight against the COVID nineteen. And science and tech के मिनिस्टर कौन है? Doctor Harshvardhan. Answer is A option. The Khadi and Village Industry Commission has opened its first skill silk processing plant in which state recently? Khadi और ग्रामोद्योग आयोग ने किस राज्य में अपना पहला रेशम प्रसंस्करण संयंत्र खोला है? तो ये किसने कहाँ पे खोला है? गुजरात के अंदर, खादी विलेज गुजरात के अंदर। गुजरात के सीएम का नाम बताएं तो विजय रूपानी है। और यहाँ पे गुजरात के अंदर कुछ डैम्स बड़े इंपॉर्टेंट है जो आपके पूछे जाते हैं। सरदार सरोवर डैम तो सबको पता होगा, नर्मदा रिवर के ऊपर है। और गुजरात का जो एक है काडना डैम, सो काडना डैम जो है माही रिवर के ऊपर है। और एक है उकई डैम, उकई डैम बहुत बार पूछा जाता है। उकई डैम जो है किस रिवर के ऊपर है ये पूछा जाता है, ताप्ती रिवर के ऊपर है। तो ये याद रखना है। आंसर इसमें क्या बनेगा? B option, Gujarat is a right answer. In which city the fourth all India police judo cluster championship 2019 is being held? यानी कि चौ, चौथी अखिल भारतीय पुलिस जूडो क्लस्टर चैंपियनशिप 2019 किस शहर में आयोजित की जा रही है? तो ये आयोजित की जा रही है कहाँ पे? न्यू दिल्ली के अंदर। आंसर इसमें क्या बनेगा? D option. और इसमें जो है मिनिस्टर जो कौन आए थे? Union minister union minister of state for home affairs. Home affairs के स्टेट मिनिस्टर आए थे, ना कि होम मिनिस्टर आए थे। Home minister is Amit Shah, लेकिन मिनिस्टर ऑफ स्टेट आए थे फॉर होम अफेयर्स जिनका नाम है नित्यानंद राय। नित्यानंद राय जी ने इसको इनॉग्रेट किया था इस जूडो क्लस्टर चैंपियनशिप को। और ये ऑर्गेनाइज किसके द्वारा की जाती थी? सीआरपीएफ द्वारा ऑर्गेनाइज की जा रही थी, सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स द्वारा ऑर्गेनाइज की गई। Answer is Delhi is the correct answer. Which state has declared 2020 as the year of artificial intelligence? Artificial intelligence के लिए 2020 का कौन सा राज्य जो है बना है, वर्ष घोषित किया है? किस राज्य ने 2020 को आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का वर्ष घोषित किया है? तो वो किया है तेलंगाना ने। तेलंगाना ने बोला है कि 2020 का साल जो है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के लिए है। और तेलंगाना जब बना था वो 2 जून 2014 को बना था और 2 जून को जो है इन्होंने छठा वर्षगांठ इन्होंने बनाई थी। और जो तेलंगाना है, तेलंगाना के जो जो सीएम है that is K Chandrashekar Rao, K Chandrashekar Rao and governor का नाम है तमिलसाई सौंदरराजन, तमिल तमिलसाई it's सुधारा राजन, ठीक है, सुधारा राजन, ये भी आपको ध्यान रखिए, तमिल साई सुधारा राजन। तो Telangana is the correct answer. और तेलंगाना में अभी एक जो है हमने रिजर्वायर स्टार्ट किया है, that is called Konda Poch, Konda Pochamma, it's Konda Pochamma. ये जो है ये एक रिजर्वायर है, ये इनॉग्रेट किया गया था, ये कहाँ पे? तेलंगाना में, that is place is Siddipet, Siddipet के अंदर, ध्यान रखिए, वेरी इंपॉर्टेंट। अभी जीआई टैग मिला है वहाँ पे, that is तेलाई रुमल, तेलाई रुमल को जो है ये जीआई टैग मिला है कहाँ पे? तेलंगाना के अंदर। This is very very important question. Again answer is Telangana is the correct answer. According to the data from the Ministry of Forest, Environment and Climate Change, what was the total number of tiger death occurred in India during 2019? 2019 में जो है कितने बाघों की मौत होगी, जो पर्यावरण वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने आंकड़े दिए थे। तो ये 95 टाइगर्स की डेथ की बात करी जा रही है। और प्रोजेक्ट टाइगर जो है 1973 में चला था। और जो हमारे जो इन्वायरमेंट मिनिस्टर हैं और वो कौन है, मिनिस्ट्री ऑफ जो इन्वायरमेंट है हमारे फॉरेस्ट वाले, that is Prakash Javadekar ji. Prakash Javadekar जो कहाँ से एमपी हैं, महाराष्ट्र कॉन्स्टिट्यूएंसी से। आंसर इसमें 95 is the correct answer. Who was recently presented with the Lokmanya Tilak National Journalism Award? Lokmanya Tilak राष्ट्रीय पत्रकारिता पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? तो वो किया गया संजय गुप्ता जी को। संजय गुप्ता जी को। डी ऑप्शन क्या बनेगा? राइट आंसर बनेगा। एक नाम है गुलाब कोठारी। गुलाब कोठारी जो हैं ये इनको भी एक किसी जर्नलिज्म के लिए अवार्ड घोषित किया गया था, that is Raja Ram Mohan Roy national award for excellence. यहाँ पे गुलाब कोठारी जी को मिला था, that is Raja Ram Mohan Roy वाला। लोकमान्य तिलक का जो मिला है वो संजय गुप्ता जी को मिला है। एक अवार्ड मिला था that is gender based budgeting के लिए, जेंडर बेस्ड रिपोर्टिंग के लिए, जेंडर बेस्ड रिपोर्टिंग के लिए मिला था अनुराधा को, अनुराधा मस्क्रेनस, अनुराधा अनुराधा मैस्क्रेनस, इनको जो है अवार्ड मिला था। और ये हाँ, ये जो है जेंडर बेस के लिए इनको रिपोर्टिंग की थी इन्होंने, अनुराधा जी को मिला था। और इंडियन एक्सप्रेस के अंदर जो है ये काफ़ी हाई पोस्ट के ऊपर हैं। और अगर बात करी जाए रूरल, रूरल जर्नलिज्म के लिए, रूरल जर्नलिज्म के लिए यानी कि अगेन गाँव के लिए रूरल जर्नलिज्म में जो अवार्ड मिला था वो था संजय सैनी को, संजय सैनी को। This is, these are very important question actually, कई बार मैच ऑफ द फॉलोइंग में आ जाते हैं, तो मैंने बता दिया आपको एक फैक्ट से कितने फैक्ट्स आपको याद रखने होते हैं। Answer is D. Where is the Krishnapatnam port located? Krishnapatnam बंदरगाह जो है वो किस राज्य में स्थित है? वो है आंध्र प्रदेश में। सी ऑप्शन क्या बनेगा? राइट आंसर बनेगा। अगर आपसे पूछा जाए कि इंडिया का पहला कॉर्पोरेट पोर्ट जो है वो कौन है? That is Ennore port. Ennore port, जो एन्नोर पोर्ट है इसका नाम क्या है? That is it's Kamarajar, it's Kamarajar, Kamarajar port है इसका नाम है, ठीक है। और ये कहाँ पे है? चेन्नई के अंदर है।
रिवराइन पोर्ट की अगर मैं बात करूं तो रिवराइन जो रिवर से बनता है that is riverine है, Haldia that is in the Kolkata. And tidal port जो है हमारा दीनदयाल पोर्ट है, जिसे आप कांडला पोर्ट के नाम से जानते हैं, गुजरात के अंदर है। और लार्जेस्ट नेचुरल पोर्ट की अगर मैं बात करूँ तो मुंबई है। डीपेस्ट पोर्ट की बात करी जाए तो विशाखापट्टनम है। तो आंसर इसमें क्या बनेगा? C option is the correct answer, Andhra Pradesh Krishnapatnam. यहाँ पे देखिए जी ये सारे पोर्ट्स यहाँ पे लिखे गए हैं। यहाँ पे देखिए जी कांडला पोर्ट हो गया, ठीक है, और ये हो गया Jawaharlal Jawaharlal Nehru port, Mumbai port, Visakhapatnam is the deepest one, Haldia is the riverine, and ये सारे इनोर इज़ द कामराजार जो हमारा पोर्ट है। तो these are the different different जो है पोर्ट्स हमारे जो एक्सपोर्ट इंपोर्ट के लिए काम आते हैं। Next, who has been appointed as the first chairman of National Medical Commission? राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है पहली बार? तो ये नियुक्त किया गया है सुरेश चंद्र शर्मा जी को। तो डी ऑप्शन क्या बनेगा? राइट आंसर बनेगा सुरेश चंद्रमा, सुरेश चंद्र शर्मा जी को। और अगेन ये अपॉइंट कहाँ पे गए थे? दिल्ली के अंदर, नेशनल मेडिकल कमीशन दिल्ली के अंदर। और अगेन ये मेडिकल कमीशन किसके अंडर आता है? Again minister of health and family welfare, जिसके मिनिस्टर कौन है? Doctor Harshvardhan. Answer is D option is the correct one. Rohit Sharma recently laid the foundation stone for international cricket stadium in which city? Rohit Sharma ने हाल ही में किस शहर में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम की अद, जो है आधारशिला रखी है? तो वो नाम ही क्या है? रोहित शर्मा क्रिकेट स्टेडियम, ये हैदराबाद के अंदर। सो बी ऑप्शन क्या बनेगा? क्रिकेट आंसर, राइट आंसर बनेगा। क्रिकेट क्रिकेट के लिए दो आपको जो है जो हमारे इंडिया के अंदर जो है आपके स्टेडियम पूछे जाते हैं। एक तो ईडन गार्डन बहुत बार पूछा जाता है। ईडन गार्डन जो है वो कहाँ पे है? कोलकाता के अंदर है। वानखड़े स्टेडियम जो है वो मुंबई के अंदर है। Wankhede stadium is Mumbai is the B C C I जो है हमारे headquarter, board of board of control for cricket in India, जिसके प्रेसिडेंट कौन है? सौरव गांगुली हैं। ध्यान रखिए। अगर आपसे पूछा जाए कि हाईएस्ट हाईएस्ट क्रिकेट ग्राउंड कहाँ पे है, तो हिमाचल प्रदेश में, जिसे हम कहते हैं Chail, Chail cricket ground, very very important. Answer is B option, Hyderabad. An upgraded version of a fighter jet H J F seventeen Thunder is jointly developed by China and which country? लड़ाकू विमान जेट जे एफ सेवनटीन थंडर का उन्नत संस्करण चीन और किस देश द्वारा संयुक्त रूप से विकसित किया गया है? तो ये चाइना और पाकिस्तान ने मिलकर किया है। तो आंसर इसमें क्या बनेगा? A option, China and Pakistan. India has extended a line of credit of U S D seventy five million dollar, that means five hundred crore rupees, to which country for financing solar parks? Bharat ने सोलर पार्कों के वित्त पोषण के लिए किस देश को पचहत्तर मिलियन अमेरिकी डॉलर लगभग पाँच सौ करोड़ रुपए का ऋण दिया है? पाँच सौ करोड़ का रुपए का जो ऋण दिया है वो दिया है क्यूबा को। आंसर इसमें क्या बनेगा? C is the correct answer. और क्यूबा को हम क्या कहते हैं? Sugar bowl of the world कहा जाता है, sugar bowl of the world. Again आपको मैं एक चीज़ बारे में बताना चाहूँगा कि अगर हम बात करते हैं कि सोलर पार्क की, तो हमारे लिए पता होना चाहिए कि international solar alliance, international solar alliance के जो हेडक्वार्टर हैं वो हैं गुरुग्राम के अंदर, हमारे इंडिया के अंदर, गुरुग्राम इंडिया। अभी एक कंट्री है टोगो, उन्होंने किसको जो है दैट इज़ प्रोजेक्ट दिया है इंगेजमेंट के लिए, लेटर ऑफ इंगेजमेंट दिया है, वो दिया है एनटीपीसी को, that is National Thermal Power Corporation को, जिसमें हमने क्या क्या डेवलप करना है इन्होंने 300 मेगावाट सोलर पार्क जो है प्रोजेक्ट के लिए टोजो कंपनी ने एनटीपीसी को जो है ऑफर दिया है। तो आंसर इसमें क्या बनेगा जी आपका? Cuba is the correct answer. 500 crore रुपए दिए हैं, 75 million dollar. Which country has declared 2020 as the year of ancient city of Pat, uh, its Patara? किस देश ने 2020 को प्राचीन शहर पतारा का वर्ष घोषित किया है? तो ये घोषित किया है किसके, किसने? टर्की ने। आंसर इसमें क्या बनेगा? सी ऑप्शन बनेगा। टर्की की करेंसी जो है वो है लीरा। टर्की की करेंसी इज लीरा। अभी टर्की के अंदर एक म्यूजियम था जिनका म्यूजियम है जिनका नाम है it's Hagia Sophia. Hagia Sophia जो है एक म्यूजियम है और इसको मॉस्क में कन्वर्ट करने की बात यहाँ पे करी गई। Hagia Sophia that is in the that is the जो है आपका म्यूजियम था ये, और इसको मॉस्क में कन्वर्ट करने की बात करी गई। तो आंसर इसमें C option, Turkey is the correct answer. ये है जी Turkey. So Turkey, Ankara, Ankara is the capital. वैसे इस्तानबुल भी बोलते हैं, इस्तानबुल इज़ द जो है हमारा इस्तानबुल इज़ द कैब कैब जो बड़ी city, the largest city of the Turkey. This is very important. और टर्की के इधर देखिए जी क्या है, Black Sea, very very important. Who has created history by becoming the first Indian to be ranked world number one in under 21 in the latest ITTF ranking? International Table Tennis Federation की ताज़ा जारी रैंकिंग में अंडर 21 आयु वर्ग में दुनिया के नंबर एक खिलाड़ी बनने वाले पहले भारतीय का नाम बताइए। ITTF is called International Table Tennis Federation के अंदर हमारी इंडिया की रैंकिंग में सबसे पहला पर्सन कौन आया है? That is Manav Thakkar. Answer इसमें क्या बनेगा? डी ऑप्शन बनेगा। अगर मैं बात करूं इंटरनेशनल टेबल टेनिस फेडरेशन की तो इसके हेडक्वार्टर कहां पे है? लॉसेन स्विट्जरलैंड के अंदर है। Lausanne Switzerland. Answer is D option. The municipal corporation of which city has launched Go Green campaign? किस शहर ने, नगर निगम ने गो ग्रीन अभियान जो है शुरू किया है? तो वो अभियान शुरू किया है किसने? भुवनेश्वर ने। आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा, Bhubaneswar is the correct answer. अभी मैं आपको एक चीज़ बताता हूं कि अभी एक कैंपेन लॉन्च करी गई थी फॉर द कोविड, जो आपको पता होना चाहिए। एक है Yukti, Yukti web portal, this is very very important, Yukti web portal, ठीक है। एचआरडी मिनिस्टर रमेश पोखरियाल जी ने लॉन्च किया था। Yukti portal is young India combating, young India combating Covid with knowledge, technology and innovation. Young India combating Covid with knowledge, technology and innovation, जो मिनिस्ट्री ऑफ ह्यूमन रिसोर्स के अंदर आता है, एचआरडी मिनिस्ट्री के अंदर आता है, और रमेश पोखरियाल जी ने लॉन्च किया था। This is very very important. एक चीज़ और याद करो, एक आता है standard standard India dot com, standard India dot com, ये जो है ये क्या है?
ये मैं आपको बताता हूँ, स्टैंडर्ड इंडिया डॉट कॉम, ये मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म ने जो है इसको लॉन्च किया था और इसके अंदर बात करी गई थी कि हाँ जो भी फॉरेन वाला जो पर्सन आएगा उसके लिए प्रॉपर तरीके से, प्रॉपर तरीके से इंडिया के अंदर जो है टूरिज्म के लिए जो भी उनकी सेवाएं होती हैं वो प्रॉपर तरीके से वैसे करी जाएं। हमारे टूरिज्म मिनिस्टर कौन है? प्रहलाद सिंह पटेल हैं। Prahlad Singh Patel, this is super important again, ठीक है, ध्यान रखिए। तो आंसर इसमें क्या बनेगा? B option is the correct answer, B option Bhubaneswar. According to the airlines rating dot com which is the safest airline in the world? Airline rating dot com के अनुसार दुनिया की सबसे सुरक्षित एयरलाइन कौन सी है? सबसे सुरक्षित एयरलाइन है दैट इज कांतास एयरवे। तो आंसर इसमें क्या बनेगा? B option is the correct answer. अब एयरलाइन एयरवे से मेरे दिमाग में दो चीज़ें आती हैं, एक तो आता है I C A O that is international civil aviation organisation, जो इंटरनेशनल लेवल के ऊपर कंट्रोल करती है, जिनके हेडक्वार्टर क्या है? मॉन्ट्रियल कनाडा के अंदर है। अगर आपसे पूछा जाए कि हमारे सिविल, जो सिविल एविएशन मिनिस्टर कौन है, तो उनका नाम है Hardeep Singh Puri. Hardeep Singh Puri is the name. Answer is B option. In which state turtle rehab centre will be open? किस राज्य के कछुआ पुनर्वास केंद्र खोला गया? कहां पे खोला गया? ये खोला गया बिहार के अंदर। आंसर इसमें क्या बनेगा? D option is the correct answer. Bihar is the correct answer. Bihar के सीएम कौन है? नीतीश कुमार हैं और इनके जो गवर्नर हैं that is Phagu Chauhan. Phagu Chauhan this is the governor. और बिहार के अंदर एक डैम है जिसे आप कहते हैं नागी डैम। नागी डैम जो है ये किस रिवर के ऊपर है? नागी रिवर के ऊपर ही है। और यहाँ पे एक खगड़िया डिस्ट्रिक्ट है जहाँ से एक स्कीम लॉन्च करी गई थी, गरीब कल्याण रोजगार अभियान। गरीब कल्याण रोजगार अभियान जो है खगड़िया डिस्ट्रिक्ट से, खगड़िया डिस्ट्रिक्ट से जो है लॉन्च किया गया था गरीबों के लिए। और हमारे देश में हाईएस्ट बर्थ रेट भी कहाँ पे है? बिहार में। आंसर इसमें क्या बनेगा? D option, Bihar. ISRO has signed a pact with Indian Institute of Astrophysics to establish an optical telescope, telescope under which project? ISRO ने किस परियोजना के तहत एक ऑप्टिकल टेलीस्कोप स्थापित करने के लिए भारत तारा भौतिकी संस्थान के साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? अब यहाँ पे किस पे इस, इस जो है हस्ताक्षर किए हैं इन्होंने, किस प्रोजेक्ट के लिए? नेत्रा। सो नेत्रा के लिए जो है इन्होंने एक्सपेरिमेंट के ऊपर जो है प्रोजेक्ट के ऊपर साइन किए हैं। और ये नेत्रा क्या बताएगा, जो भी स्पेस के अंदर जो भी कोई डेब्रीज होगी, कोई हार्मफुल ऑब्जेक्ट होगा जो हमारे इंडियन सैटेलाइट्स को और ख़राब करेगा, तो उस चीज़ के लिए ये जो है प्रॉपर तरीके से प्रोजेक्ट साइन किया गया है टेलीस्कोप बनाने के लिए नेत्रा। अगर मैं बात करता हूँ इसरो की, तो इसरो बना कब था? 1969 में 15 अगस्त को। के सिवान अभी इस टाइम पे जो इनके चेयरपर्सन है इसरो के। इसरो की एक कमर्शियल आर्म है जिसका नाम है अंतरिक्ष। इसके भी हेडक्वार्टर बेंगलुरु में है और इसरो के भी हेडक्वार्टर बेंगलुरु में है। अब यहाँ पे लिखा हुआ है Indian Institute of Astrophysics. Astrophysics के जो हेडक्वार्टर हैं वो भी कहाँ पे हैं? बेंगलुरु के अंदर हैं। और इनके चीफ का नाम क्या है? प्रोफेसर अन्नापूर्णी सुब्रमण्यम। प्रोफेसर अन्ना अन्नापूर्णी सुब्रमण्यम, अन्नापूर्णी सुब्रमण्यम। इसरो ने अभी जो है एक ट्रेनिंग हब बनाया था। इसरो का ट्रेनिंग हब जो था वो कहाँ पे था? चलकेरे में। चलकेरे ये कहाँ पे है? कर्नाटका के अंदर ही है। चलकेरे में एस्ट्रोनॉट ट्रेनिंग हब बनाया था इसरो ने। This is very very important. और एक है व्योम मित्रा। व्योम मित्रा जो है ये हाफ ह्यूमनाइड प्रोजेक्ट है, यानी कि हाफ जो है ह्यूमन की तरह बिहेव करती है ये हाफ ह्यूमनाइड प्रोजेक्ट। और ये किसके लिए था? ये गगनयान मिशन जो हमारा जाएगा 2022 के अंदर, उस मिशन के लिए ये हमने ह्यूमनाइड रोबोट जो है या जारी बनाया है Vyom Mitra. This is super important again. Answer इसमें क्या बनेगा जी? A option, Netra is the correct answer. National Human Right Commission has sent notice to which state government over the death of more than 100 children in the state-run hospital in one of the its cities. सरकारी अस्पताल में 100 से अधिक बच्चों की मौत होने पर राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग ने किस राज्य सरकार को नोटिस जारी किया है? तो ये जारी किया है कोटा के लिए, कोटा राजस्थान के लिए इन्होंने जारी किया है। तो आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। अभी एक स्कीम मैं आपको बताता हूँ कि गुजरात के अंदर एक स्कीम लॉन्च करी थी कि बच्चों के लिए खास करके, दैट इज कॉल्ड अम्बरे आंगनवाड़ी, जिसमें आंगनवाड़ी जो लोग हैं वो प्रॉपर तरीके से जो है वो घर घर जाएंगे और बच्चों का ध्यान रखने के लिए बातें करेंगे। अभी एक उड़ीसा में भी जो है मो प्र, मो प्रतिभा मो प्रतिभा एक कल्चरल कंपटीशन की बात करी गई थी। ये कहाँ पे है? उड़ीसा गवर्नमेंट ने, उड़ीसा गवर्नमेंट प्लस यूनिसेफ दोनों ने मिलकर ये किया था, जिसके अंदर कल्चरल कंपटीशन होगा between the age 15 to 18 years बच्चों के अंदर। ये मो प्रतिभा जो है ये कैंपेन है, कल्चर कंपटीशन लॉन्च किया था उड़ीसा एंड यूनिसेफ ने। दो सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बच्चों के लिए आए हैं, तो मैंने सारे तीन चार स्टेटमेंट्स इसमें बता दी जो इंपॉर्टेंट है। तो आंसर इसमें राजस्थान बनेगा। According to the India State of Forest Report 2019, what percent of Indian forest are prone to forest fire? जाने के India state of forest report 2019 के अनुसार कुल भारतीय वनों का कितना प्रतिशत जंगल की आग के खतरे के दायरे में है? तो इस टाइम पे जो आग के खतरे में दायरे में है वो है 21.4 एरिया। 21.4 एरिया जो है आग के खतरे में है। अब बात करेंगे हमारे फॉरेस्ट कवर वगैरह की, कहाँ पे कितना ज़्यादा है तो वो आपको पता होना चाहिए। तो यहाँ पे देखिए ध्यान से, फॉरेस्ट कवर जो है अगर मैं एरिया वाइज करूँ तो सबसे ज़्यादा आंध्र मध्य प्रदेश में, देन अरुणाचल में, छत्तीसगढ़ में, उड़ीसा में, महाराष्ट्र में। अगर हम परसेंटेज वाइज की बात करते हैं सबसे ज़्यादा कहाँ पे है? मिजोरम में, देन अरुणाचल में, देन मेघालय में। अगर हम बात करते हैं कि टोटल कितना हमारा जो है फॉरेस्ट कवर है तो 21.67, 21.67 of the geographical area of the country. और अभी हमने बात करी कितना जो एरिया जो है आपका फॉरेस्ट फायर के अंडर है 21.4, ध्यान रखिए 21.4 फॉरेस्ट जो आग लगने के उसमें है, 21.67 जो है आपका प्रॉपर क्या है फॉरेस्ट कवर है। तो आंसर इसमें ध्यान रखना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
Who has been appointed as a brand ambassador of the Julaha sari? Julaha साड़ियों के लिए ब्रांड एम्बेसडर किसे नियुक्त किया गया था? ये नियुक्त किया गया है मेरी favourite Parineeti Chopra. So answer is B option, Parineeti Chopra. और एक चीज़ मैं आपको बना, बता देता हूँ कि जैसे अभी मनुषी, मानुषी छिल्लर, इनको भी अपॉइंट किया गया था। ये इनको अपॉइंट किया गया था एडिडास की ब्रांड एम्बेसडर के लिए, एडिडास के ब्रांड एम्बेसडर के लिए। अभी विश्वनाथ आनंद जी को भी अपॉइंट किया गया था brand ambassador of W W F India, that is World Wildlife Fund India के लिए। M S Dhoni, M S Dhoni को अपॉइंट किया गया था कहाँ पे? Ambassador for the poker star, poker star के लिए एम एस धोनी को अपॉइंट किया गया था। और पीवी सिंधु, पीवी सिंधु जो हैं इनको बैडमिंटन कैंपेन के लिए जो है इनको ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया I am I am badminton campaign के लिए, I am badminton campaign के लिए किसको? पीवी सिंधु को। तो आंसर इसमें क्या बनेगा? Parineeti Chopra. Indian Space Research Organisation ISRO has set up a regional academic centre in which state? भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन ने किस राज्य में एक क्षेत्रीय शैक्षणिक केंद्र स्थापित किया है? तो ये एक शैक्षणिक केंद्रीय जो स्थापित किया है ये किया है कर्नाटक के अंदर। देखिए मैक्सिमम क्वेश्चन आपके कर्नाटक बेंगलुरु ही बनते हैं इसरो के साथ, क्योंकि सारा काम वहां पे है। अभी इन्होंने एक बात करी थी इन स्पेस की, इन स्पेस की इसरो ने, इन स्पेस। अब इन स्पेस क्या है? Indian national, Indian national space promotion and authorisation centre, Indian national space and space promotion and authorisation centre, जिसमें क्या था कि एक लेवल प्लेइंग फील्ड होगा प्राइवेट कंपनीज के लिए, ताकि वो जो है इंडियन स्पेस इंफ्रास्ट्रक्चर को यूज़ करेंगे, इसरो प्लस एरीज को, इसरो को यूज़ करेंगे और एरीज को, एरीज मतलब Aryabhatta research institute of observational sciences को यूज़ करेंगे ताकि स्पेस डेब्री से हम बच सकें, स्पेस डेब्री से। तो ये चीज़ ध्यान रखना। इन स्पेस प्रोग्राम है जिसमें प्राइवेट कंपनी जो है हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर यूज़ करेंगे इसरो प्लस एरीज का, ताकि स्पेस डेब्रिज को खत्म किया जा सके। आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा। Under doctor Y S R R O, it's doctor Y S R Aarogyasri scheme of Andhra Pradesh, the patient will be provided financial aid of rupees how much per day. Andhra Pradesh के डॉक्टर वाई एस आर आरोग्यश्री योजना के तहत रोगियों को रोजाना कितने रुपए की वित्तीय सहायता प्रदान की जाएगी? तो ये करी जाएगी दो सौ पच्चीस रुपये की, टू ट्वेंटी फाइव रुपीज़ की, और ये मैक्सिमम पाँच हज़ार रुपये पर मंथ, मैक्सिमम पाँच हज़ार रुपये पर मंथ, ये पाँच हज़ार पर मंथ है रिकवरी और resting period after the operation तब मिलेगा, ठीक है। और अगर मैं बात करूं आंध्र प्रदेश के लिए, तो आंध्र प्रदेश में अभी हमने डिस्कस किया था कि फर्स्ट ऐसी स्टेट जो ऑनलाइन वेस्ट एक्सचेंज के लिए जो है बात करी है, और इन्होंने एक स्कीम भी चलाई है, it's called Jagananna, it's called Jagananna, important है ये जगन्ना, इट्स चेदोडू, जगन्ना चेदोडू स्कीम, ये क्या है? जगन्ना चेदोडू स्कीम क्या है? इसके अंदर जो है फाइनेंशियल असिस्टेंस प्रोवाइड करी जाएगी तीन कम्युनिटीज़ को, खास करके वो तीन कम्युनिटीज़ क्या हैं? बार्बर यानी कि नाई, टेलर, दर्जी और वॉशरमैन जो सफाई करने वाला होता है। इसमें तीन कम्युनिटीज़ को जो है दस हज़ार रुपये, दस हज़ार रुपये पर पर्सन की बात करी है कि हाँ यहाँ पे इनको फाइनेंशियल एड प्रोवाइड करी जाएगी। और आंध्र प्रदेश के अंदर कोविड फार्मा, कोविड फार्मा जो है एक एप्लीकेशन थी जो फार्मास्यूटिकल के लिए एप्लीकेशन लॉन्च करी थी। और एक zero interest loan, zero interest loan scheme भी लॉन्च करी गई थी जिसमें सेल्फ हेल्प ग्रुप्स को बहुत सारा पैसा बांटा गया था आंध्र प्रदेश के अंदर। आंसर इसमें क्या बनेगा? B option, rupee two twenty five. The paddle fish of which country has been declared extinct by the scientist? Paddle fish जो है वो कौन से वैज्ञानिकों के द्वारा विलुप्त घोषित कर दिया गया है? ये किया गया है चाइना द्वारा। आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा, चाइना। अभी मैं आपको बताता हूँ कि 2020 के जो क्रिटिकल इंडेंजर्ड स्पीशीज़ हैं, जैसे कि आपका यूरोपियन हैमस्टर, ये मैंने कल भी आपको बताया था हमारे थाउजेंड best current affairs के अंदर। North Atlantic right whale, species of lemur, ये आपके क्रिटिकल इंडेंजर्ड में आते हैं। Extinct non genuine status change, यानी कि एक्सटिंक्ट खत्म हो चुके हैं। Bonin pipistrelle bat, splendid poison frog, Jalapa false brook salamander, ये रिपोर्ट में था, ये चीज़ ध्यान रखना, ये रिपोर्ट में थे इसलिए मैंने ये नाम लिखे हैं, ये क्लियर होना चाहिए क्रिटिकल इंडेंजर्ड और एक्सटिंक्ट स्पीशीज के बारे में। Who has won the hundred global child prodigy award 2020 in the category of singing? That is गायन की श्रेणी में hundred global child prodigy award 2020 किसने जीता था? ये जो लड़की थी दुबई बेस तेरह साल की एक लड़की थी जिन्होंने अवार्ड जीता है और इनका नाम है सुचेता सतीश। आंसर इसमें क्या बनेगा? C option is the correct answer. Which state has launched the K R E R A to bring transparency in the real estate sector? जाने कि ये जो है लॉन्च करी गई के आर ई आर ए केरेरा, जिसे आप कहते हैं Kerala real estate regulatory authority, Kerala real estate regulatory authority, ताकि ये जो है ट्रांसपेरेंसी प्रोवाइड करेंगे रियल सेक्टर स्टेट के अंदर। और ये कौन सी स्टेट के अंदर है? अगेन केरल की बात आ गई तो आंसर इसमें क्या बनेगा? बी ऑप्शन बनेगा। और एक चीज़ मैं आपको बताता हूँ कि यहाँ पे एक ऐप लॉन्च करी गई थी योदावू। योदावू योदावू जो है ये एक मोबाइल ऐप है जिसके अंदर ड्रग अब्यूज़ प्रॉपर तरीके से फाइंड आउट कर सकती है पुलिस। ये केरल सरकार ने लॉन्च करी थी योदावू, ठीक है। और एक आपको मैं बताता हूँ पोषण अभियान था केरल के अंदर, उसको पोषण अभियान का जो नाम था that is Sampoosha Sampoosha Keralam. Sampoosha Keralam जो है लॉन्च करेगी केरला सरकार ने, पोषण अभियान है केरला के अंदर। एक चीज़ और याद रखो जो मेरे दिमाग में आई है अभी, five T initiative. Five T initiative जो किसने लॉन्च किया था अभी रिसेंटली, उड़ीसा स्टेट ने लॉन्च किया था, जिसमें हम टेक्नोलॉजी के ऊपर जाएंगे, ट्रांसपेरेंसी के ऊपर जाएंगे, टीम वर्क के ऊपर जाएंगे और time leading to the transformation, यानी कि हम प्रॉपर तरीके से ट्रांसफॉर्म होने की बात सोचेंगे। तो इस तरीके से फाइव टी इनिशिएटिव किया था उड़ीसा ने। युदावू वो बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ड्रग अब्यूज हमारे देश में बहुत ज़्यादा होता है, तो आंसर इसमें क्या बनेगा? D option, Kerala.
Which country has which country was the largest source of FDI in India during the first half of financial year 2020 as per the data released by the government? सरकार द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार वित्त वर्ष 2020 की पहली छमाही के दौरान भारत में कौन सा सबसे बड़ा स्रोत कौन सा देश था? तो वो था Singapore. Singapore is the correct answer. Answer इसमें क्या बनेगा? D option is the correct answer. अब सिंगापुर जो है सबसे बड़ा सोर्स है हमारे देश में एफडीआई का। सिंगापुर की अगर मैं कैपिटल की बात करूँ तो सिंगापुर सिटी ही है और सिंगापुर की करेंसी इज डॉलर. और एक चीज़ और बताता हूँ कि वर्ल्ड कॉम्पिटिटिव इंडेक्स के अंदर, वर्ल्ड कॉम्पिटिटिव इंडेक्स के अंदर सबसे नंबर वन पे है सिंगापुर और इंडिया का रैंक था 43, इंडिया का रैंक था 43। अगर बात करी जाए इंडिया, इंडिया अभी एक रिपोर्ट आई थी, यूके की रिपोर्ट थी वो, कि यूके के अंदर सबसे ज़्यादा जो पैसा डा, डाला है वो यूएस ने डाला है और दूसरे नंबर पे इंडिया, इंडिया जो है सेकंड नंबर पे एफडीआई के अंदर जो है हमारी, हमारा देश है जो यूके के अंदर जिन्होंने मैक्सिमम पैसा दिया है, मतलब मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट करी है, तो यूके के अंदर इंडिया ने सेकंड नंबर पे है और यूएस पहले नंबर पे है। अभी रिसेंटली चार पाँच दिन पहले ये न्यूज़ थी। Answer is B, D option Singapore. Who has won the men's 10 meter air pistol gold at the 63rd National Shooting Championship in Bhopal? तिरसठवीं राष्ट्रीय निशानेबाजी चैंपियनशिप की पुरुष 10 मीटर एयर पिस्टल स्पर्धा में गोल्ड मेडल किसने जीता है? तो ये कौन सा 25 मीटर 10 मीटर की उसमें किसने जीता है? That is Saurabh Chaudhary. Answer इसमें क्या बनेगा? A option is the correct answer. 10 metre air pistol gold जो है sixty third national shooting championship में, आंसर इज सौरभ चौधरी। अगर मैं बात करूं कि ये जो sixty third national shooting championship हुई कहां पे थी, ये हो गया आपका आंसर भोपाल, मध्य प्रदेश के अंदर। अब यहाँ पे 10 मीटर अगर पूछा जाए कि 10 मीटर एयर राइफल के अंदर, 10 मीटर एयर राइफल के अंदर विमेन कैटेगरी के अंदर, तो जीनत खीटा, जीनत खीटा जो जीती थी, जीनत खीटा फीमेल कैटेगरी के अंदर, और ये सौरभ चौधरी जीते हैं मेल कैटेगरी के अंदर। अगर हम बात करें जूनियर कैटेगरी के अंदर, जूनियर कैटेगरी के अंदर, जूनियर कैटेगरी के अंदर जिसने टॉप किया था उनका नाम था Manu Bhaker. Manu Bhaker is the correct answer junior category के अंदर। और मेन 25 मीटर एयर पिस्टल के अंदर जो है किसने जीता था? अनीश भानीवाल। अनीश भानवाल जो है उन्होंने जीता था। So these are important facts जो आपको पेपर में आने होने चाहिए, जो पेपर में पूछे जा सकते हैं। तो इस क्वेश्चन का answer C A option Saurabh Chaudhary, ten metre ten metre air pistol rifle, sixty third national shooting championship. तो ये थे आज के लेक्चर के अंदर क्वेश्चन। बाकी इस लेक्चर की पीडीएफ आपको Dr Vipan Goyal के नाम से टेलीग्राम ग्रुप के ऊपर मिलेगी। बाकी आप इन डिफरेंट सोशल मीडिया के साथ मेरे साथ जुड़ सकते हैं। इंस्टाग्राम के ऊपर मैं काफ़ी एक्टिव रहता हूँ और डिफरेंट सोशल मीडिया के साथ भी। एंड लेक्चर अच्छा लगा तो लाइक करना ज़रूर और दोस्तों के साथ शेयर करना, सब्सक्राइब कर लेना। और दो पेड कोर्सेज मेरे आप परचेज कर सकते हैं। दो पेड कोर्सेज आप परचेज कैसे करेंगे? ये आप करेंगे study I Q app download, जहां पे आपको दस हज़ार एम सी क्यू का कोर्स नजर आएगा और जीएस कोर्स नजर आएगा। आएगा कहां पे? बेस्ट सेलिंग कोर्स में जाएंगे, यहाँ पे व्यू ऑल का बटन लगा होगा तो उसमें जीएस कोर्स और टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स नजर आ जाएगा। दस हज़ार एम सी क्यू कोर्स जो है आपका जिसमें polity, history, geography, science, economy हम डिस्कस करेंगे और जीएस कोर्स जो है थियरी कोर्स है, इसमें भी सारी चीज़ें डिस्कस करी हुई हैं। तो आप कोई भी कोर्स परचेज करके अपनी प्रेपरेशन को आगे बढ़ा सकते हो। So thank you so much guys, all the very best, good luck, take care.